ओके तो शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक है रिंग थी और जैसे मैंने डिस्कस किया था आज हम लोग डिस्कस करेंगे वेरी वेरी इंपोर्टेंट फर्मूला पर वो क्या है वो मैं आपको यहां पर लिख के बता दे रहा हूं एक ट्रीक है जिसका नाम है फे फेपु लिख टोटल गमवाइन के आजा तो आपका 2225 इंकलूडड है ठीक है कैसे इंकलूडड है वह मैं आपको ज्यादा नहीं जाना है बस कुछ टरंस जानने है ठीक हो जो जानते होंगा उनके लिए भी ठीक जो नहीं जानते होंगे त्याट मैं नोटेशन यूच्छ यानते प Euclidean domain, ओके, P use करते हैं, PID के लिए, ठीक है, principle ideal domain, ओके, P, F, E, P, U, U करते हैं, UFD, unique characterization domain, ओके, यह वागे आपका, UFD, and last one है, ID, मतलग integral domain, ठीक है, तो जिसको, अब step में, कितना भी डर लगता होगा, यह formula से वो, एक-दो question तो directly मार देगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, दो result हम लोग इवच करेंगे, P imply key, इसका negation क्या होगा, not key imply, not P, ठीक है, अब इन दिनों results को हम लोग imply करेंगे, यहाँ पर जो मैंने लिखा short फर्मूला, उसका क्या मतलब है, वो चीज मैं अभी समझा दे रहा हूँ, यहाँ पर होता है, जैसे, अगर कोई आपके पास field दिया हुआ है, तो ओ क्या हो जाएगा, इसका मतलब यही है, इसको direct language में लिख दे रहा हूँ, अगर कोई field है, वो क्या करेगा, इकलेडियन डोमेन होगा, ठीक है, अगर field है, तो इकलेडियन डोमेन होगा, field है, तो PID होगा, field है, तो EFD होगा, field है, तो integral डोमेन होगा, ओके, तद field imply ED, field imply PID, देखे कितना result होगा, फिल्ड इंप्लाई अगर कोई फिल्ड है तो क्या होगा इव एफडी भी होगा अगर कोई फिल्ड है तो आपका क्या होगा इंटीग्रल डोमेन भी हो गया ठीक है तो यहां से आपके चार रिजल्ट हो गया ठीक है अब फिर हम लोग शेकेंड पर आते हैं अगर कोई Euclidean domain है तो आपका PID भी हो जाएगा, अगर कोई Euclidean domain है तो EVFD भी हो जाएगा, अगर कोई Euclidean domain है तो आपका FU integral domain भी हो जाएगा, ठीक है, यहां से तीन रियल्ट हो गया, फिर आते हैं, थैड में, अगर कोई PID है आपके पास, अगर कोई PID है तो integral domain भी हो जाएगा, ठीक है, अब आते हैं, फोर, अगर आपके पास कोई Euclidean domain है, फेपू ID, तो आपका integral domain भी हो जाएगा, अब इनका थोड़ा साम लोग कनवर्स देख लेते हैं, ठीक है, कनवर्स में क्या था, कनवर्स में, अगर कोई integral domain है, मतलब रियाल टर्स है कि अगर P imply Q, हमने किया ना, अब not Q imply not कर दिए, अगर कोई ED नहीं होगा, ठीक है, तो इसको language में कैसे लिखेंगे, not ED, अगर कोई ED नहीं है, मतलब including domain नहीं है, तो वो क्या field भी नहीं होगा, clear, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, ऐसे करते करते कि कितने सारे results में included है, अगर कोई PID नहीं है, ठीक है, तो वो क्या होगा, field भी नहीं होगा, अब आप सुच रहा होगा, एक कैसे, ए रिजल देखे, P imply Q होता, तो not Q imply not Q, दोनों एक वैलेंट होते हैं, ठीक है, अगर field imply PID, मतलब not PID imply not field, ओके, अगर कोई, not TVFDA है, ठीक है, तो not TVFDA तो क्यों हो जाएगा, not field हो जाएगा, okay, अगर आपके पास कोई है, not integral domain, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, not field हो जाएगा, यहांस कितने result हो गया है, 22448 results हो गया, आपका field and बाकी के terms में, ओके, अब सबका इसी तरह हम लोग कर लाएगे, तो मैंने क्या बोला था, लगभग 25 स्के राउंड थे, ठीक है, अब अगर आपके पास कोई not PID है, तो क्या होगा, not ED होगा, not PID है, sorry, not EVFD है, not EVFD, अगर आपके पास not EVFD है, तो भी not ED होगा, not ID है, तो भी अपका not ED होगा, उसी तरह यहांपी भी कर लाएगे, यहांपी क्या बाजाएगा, not EVFD है, तो क्या इंप्लाई करेगा, वो not PID होगा, अगर not ID है, तो क्या इंप्लाई करेगा, not PID, अब यहां से आपको लग रहा होगा, कितना सारी फ्रमूला होगे, यहां no ौ ti अइडिय और यहां no bombers एवार यांno ौ ti आइडिय और आह इसे आपको सबको में कमबाइन करके seemsल warmth है तरहें यहां से होगा क्या अगर team क्या होगा नॉट वे डिए किभीत हुण कर देख रहे होंगे कि कि रिजल्ट क्या है आपका या ट्रिक का लिए रियल्ट ट्रिक है एप इंप्लाई यहां से मैं थोड़ा सा स्पेश लेगे लिख दे रहा हूं क्योंकि मेरा कुछ ज्यादा जगा चाहिए लोके फिल्ट इंप्लाई एडी इंप्लाई पी आईडी इंप्लाई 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 इं यह फिदी और यह फिए इंपलाई आएड यहां से लिख चलेंगे तो फिर हमार पास का अगर इडिए तो पीया डि होगा इडि है तो आईडि होगा टिक यहां से देख लिगे इस टैप से करकर के जो मैंने वहां बनाया थो उसी तो पिजमर्टिक लिए पर जिंट कर रहा ठीक है ठीक है ठीक है np F अभी और आप्स जो में आपो में ट्रेक्शा प्लनृव के सांब श्छ जाएगो इस अब लिखा इंप्लाइ करेगा आइक तो खतम होगा अब इसका अते हैं कनवर्स में क्या लिखेंगे, पूरा उल्टा ले ले लिए, not id था न, not id, imply क्या करेगा, इसको मैं गिलियो को ले रहाँ, not id, पूइड था न, पे, पूइड, तो not id imply, not evfd, imply not pid, imply not ed, और यह क्या हो जाएगा, imply not field, यह हो गया, तो सब का उल्टा ले लिए, अगर कोई id नहीं है, तो fd भी नहीं होगा, id नहीं है, तो pid नहीं होगा, id नहीं है, तो ed भी नहीं होगा, और id नहीं है, तो field भी नहीं होगा, और इनी सारे का composition यहाँ पर जो मैं बना रहा था, अब आपको शाटने में एक रिजल्ट आवरे जो बहुत करता है वो क्या है जेड अंडर रूट माइनस डी इस इल एफ डी इस एंड वनली इस एंड वनली इस क्या डी इसकोल टू वन और टू ठीक है इस रिजल्ट को आप लोग याद रखेंगे तो एक आवगा बहुत देगा अब हमें जो एक्जाम में आप बहुत सारे कोश्चन देखाऊंगे ऐसे पूछा रहता है जेड अंडारूट माइनस 50 दे लिया जेड अंडारूट 23 दे लिया जेड अंडारूट कुश्मान लेजिए कुछ भी लेजिए 39 दे लिया अब इसका पूछेगा कि ED है PID है क्या है क्या नहीं है तो हमें पता है कि ना तो अगर EVFD की बात करें ABFD नहीं है ABFD नहीं ABFD नहीं ABFD नहीं ठीक है तो 9 TVFD वाला में आप यहां से देख लिए अगर कोई EVFD नहीं है तो क्या क्या नहीं हो सकता है तो PID नहीं होगा ठीक है यह सब कंसेप्ट हमें एक्जाम में हेल्प करते हैं अइडिटिफाई करने के लिए और जैसे मैंने दूसरा हो जाएगा आपका एभी हो जाएगा एक और है एभरी फाइनाइक इंटेग्राल डॉमेन इज फील्ड है तो वह सब आपके कोश्चन में सब आजाएगा जो ट्रिक में आपका एक ट्रिक में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा ठीक है और दूसरा जो मैंने बनाए इनका सारा इस पे बहुत बार आपके नेट में कोश्चन पुछा हुआ तो आपका ड्यूटी क्या होगा कोश्चन पीछे का सुरू करेगा 19 दिसंबर से लेकर मैंने जो अब्जर्ब के मैं अपना अब्जर्बर्शन बता दे रहा हूँ तू थाउजन्ट एलेवन से लेकर मैंने 2017 तक अब्जर्ब किया था 18-19 के आप पुछा होगा मेरो क्याद नहीं आ रहा इसमें आपका इसका मतलब यह लगभव अगर एक साल भी एक कोशन तो पूछा ही है और यह आपके नेट गेट शेट हर जगा आता है महाराश्टा शेट गेट में भी आता है इसमें डेरेक्की आपको कुछन देखना और मारना है ठीक है तो थेंक्यू आज के लिए इतने है